नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 26 फरवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब ऐप के माध्यम से होगी सिंचाई और बाढ़ योजनाओं की मॉनिटरिंग। अब ड्यूटी से गायब रहने वाले यातायात पुलिसकर्मियों की खैर नहीं। डायल 112 के लिए सेना के ड्राइवरों की ली जाएगी सेवा। तीन से नौ साल के बच्चों के बेहतर शिक्षा के लिए जल्द ही तैयार होगा एक खास पोर्टल। IPL के पंद्रहवें सीजन में हुआ बड़ा फेरबदल। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अब ऐप के माध्यम से होगी सिंचाई और बाढ़ योजनाओं की मॉनिटरिंग। Bihar में सिंचाई और बाढ़ की योजनाओं की मॉनिटरिंग अब एप्लीकेशन के माध्यम से की जानी है। इसको लेकर बीते दिनों ही मंत्री संजय कुमार झा ने दृष्टि ऐप को लॉन्च कर दिया है। जानकारी के अनुसार ये लॉन्चिंग परियोजना प्रबंधन में आदर्श बदलाव लाने और पारदर्शिता बढ़ाने के लिए ही की गई है। इसमें सबसे खास बात यह है कि ये एप्लीकेशन पहला system to handle and track inspection app है। इससे निरीक्षण अधिकारियों को परियोजनाओं की प्रगति के बारे में रियल टाइम रिपोर्टिंग बाध्यकारी हो गई है। हालांकि इस दौरान ध्यान रहे कि इस ऐप पर अनिवार्य रूप से रिपोर्ट को अपलोड करना ही होगा। इस मौके पर मंत्री जी ने यह भी बताया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हमेशा सिस्टम को प्रभावी और कुशल बनाने के लिए तकनीक के उपयोग को ही प्रोत्साहित किया है। आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे SritiJha की। SritiJha का जन्म आज ही के दिन 26 फरवरी 1986 को हुआ था। श्रुति एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो भारतीय धारावाहिकों में दिखाई दी हैं। वो कुमकुम भाग्य में प्रज्ञा अरोड़ा के रूप में अपनी भूमिका के साथ प्रमुखता से उभरी हैं। उन्होंने लीड रोल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए Indian tele award, drama series में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का आईटीए अवार्ड और कुमकुम भाग्य के लिए लीड रोल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का गोल्ड अवार्ड भी जीता है। झा का जन्म आज ही के दिन बेगूसराय, Bihar, भारत में हुआ था। वो कोलकाता में अपने परिवार के साथ रहने चली गईं, जहां से उन्होंने 10 साल तक वो वहां पर रहीं और फिर काठमांडू, नेपाल वो चली गईं। वो फिर नई दिल्ली चली गईं। वहां उन्होंने लक्ष्मण पब्लिक स्कूल में अपनी पढ़ाई जारी रखी। उन्होंने श्री वेंकटेश्वर कॉलेज नई दिल्ली से अंग्रेजी में कला स्नातक की डिग्री पूरी की है। अब ड्यूटी से गायब रहने वाले यातायात पुलिसकर्मियों की खैर नहीं। अब ड्यूटी से गायब रहने वाले पुलिसकर्मियों की खैर नहीं रहने वाली है, क्योंकि अब ऐसे पुलिसकर्मियों के खिलाफ Bihar में जल्द ही विभागीय कार्रवाई शुरू की जाएगी। वहीं ये भी पता किया जाएगा कि जवान तैनाती स्थल पर ड्यूटी कर भी रहे हैं या नहीं। इसकी हकीकत को जानने के लिए ही सर्किल डीएसपी को जिम्मेदारी दी गई है। एसपी ट्रैफिक अनिल कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही कहा है कि जवानों को हर हाल में अपनी तैनाती स्थल पर मौजूद रहना ही होगा। इसमें सभी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, क्योंकि कई बार ऐसी शिकायतें सामने आई हैं कि कई जवान बिना अनुमति और सूचना के तैनाती स्थल से गायब हो जाते हैं।
Indian Bank ने निकाली रिक्तियां। Indian Bank ने सुरक्षा गार्ड के कुल मिलाकर 202 पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास कक्षा 10वीं पास होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 9 मार्च 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.indianbank.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। Corona काल होने के बावजूद Bihar में बढ़ा अनाज उत्पादन। Corona की मार से Bihar समेत पूरा देश पिछले दो साल से परेशान है। Corona के कारण ही देश के साथ साथ Bihar की अर्थव्यवस्था पर भी बड़ी चोट लगी है। हालांकि इस बीच एक राहत की खबर जरूर निकल करके सामने आई है। बीते दिन जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार Corona संकट और मौसम की प्रतिकूलता के बावजूद चार वर्षों में राज्य में अनाज के उत्पादन में चार दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है। सबसे खास बात यह है कि यह वृद्धि उत्पादकता बढ़ने के कारण हुई है। साथ ही सरकारी सहायता से खेती में नई तकनीक के समावेश का भी इस पर असर पड़ा है। हालांकि जानकारों ने यह भी दावा किया है कि आने वाले समय में अगर मौसम साथ देता तो वृद्धि दर नया मुकाम हासिल कर लेती। आपको बता दें कि ये आंकड़े स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने बीते दिन पेश किए गए आर्थिक सर्वे के दौरान दी है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मस्थली Jiradei में ROB बनाने पर बनी सहमति। बीते कई दिनों से आप भी जरूर ऐसी खबरें सुन रहे होंगे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मस्थली Jiradei में ROB बनाने की मांग हो रही है, जो कि अब धरातल पर उतरने वाली है, क्योंकि बीते दिन हाईकोर्ट के आदेश को रेलवे ने मान लिया है। यानी कि अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मस्थली Jiradei में ROB बनाने पर सहमति बन गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बीते दिन ही Patna हाईकोर्ट ने भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के स्मारकों की दुर्दशा के मामले में दायर जनहित याचिका पर Patna हाईकोर्ट ने सुनवाई की। इस बाबत चीफ जस्टिस संजय करोल की डिवीजन बेंच को रेलवे और राज्य सरकार की तरफ से जानकारी दी गई है कि Jiradei के सामने रोड ओवरब्रिज निर्माण की सहमति हो गई है। आपको बता दें कि यह जनहित याचिका अधिवक्ता विकास कुमार की तरफ से दायर की गई थी। Bihar में अब कॉलेजों का होगा provisional accreditation. Bihar के सभी कॉलेज के लिए नैक यानी कि राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद ने मूल्यांकन प्रक्रिया में बदलाव किया है, जिसके तहत ही अब कॉलेज के लिए provisional accreditation भी मिलेगा। इसका शॉर्ट नाम पैक यानी कि provisional accreditation of colleges होगा। सबसे अहम बात यह है कि इसकी वैधता केवल दो वर्ष की ही होगी। इसका लाभ नव संबंध और अस्थायी संबंध कॉलेज को होगा। इससे आने वाले समय में फायदा यह होगा कि अगर कोई भी कॉलेज जहां यूजी और इससे ऊपर की पढ़ाई होती है वो पैक के लिए आवेदन कर सकेगा, जिससे कि नामांकन के बाद कम से कम एक शैक्षणिक सत्र पूरा होने पर ही कॉलेज इसके लिए योग्य माने जाएंगे।
तीन से नौ साल के बच्चों के बेहतर शिक्षा के लिए जल्द ही तैयार होगा एक खास पोर्टल। अगर आपके भी घर में तीन से नौ साल के बच्चे हैं और आप भी उनके फोन पर बेवजह के वीडियोस देखने से परेशान हैं तो आपके लिए हमारे पास एक काम की खबर है, जिससे आपके बच्चे फोन भी देख सकेंगे, साथ ही फोन से ही वो शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे। जी हां, आपने सही सुना, क्योंकि Bihar में जल्द ही इस आयु वर्ग के बच्चों के लिए गेम आधारित डिजिटल पोर्टल तैयार होने वाला है। इस प्रोजेक्ट को निपुण भारत नाम दिया गया है। निपुण भारत मिशन के पायलट प्रोजेक्ट के लिए Bihar सहित पांच राज्यों का चयन भी हुआ है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा चयनित राज्यों में Bihar के अलावा झारखंड, आंध्र प्रदेश, राजस्थान और हरियाणा इसमें शामिल है। Bihar बोर्ड इंटर परीक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन होगा आज से। Bihar बोर्ड की तरफ से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा का आयोजन समय पर करवा लिया गया है, जिसके बाद ही अब कॉपी जांच का काम होने वाला है, जो कि आज से शुरू हो जाएगा। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार इंटर वार्षिक परीक्षा 2022 के उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 26 फरवरी से 8 मार्च तक चलेगा। मूल्यांकन में शामिल शिक्षकों को बीते दिन ही मूल्यांकन केंद्रों पर योगदान देना होगा। इसको लेकर Bihar भर में 133 मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं। बोर्ड की तरफ से इसको लेकर विषयवार और स्ट्रीमवार मूल्यांकन केंद्र बनाया गया है। इंटर उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के लिए 15,000 शिक्षकों को भी लगाया गया है। साथ ही प्रत्येक मूल्यांकन केंद्र पर छह कंप्यूटर सिस्टम लगाए गए हैं। कंप्यूटर ऑपरेटरों को सेम डे अंक अपलोड करना होगा। डायल 112 के लिए सेना के ड्राइवरों की ली जाएगी सेवा। जिस तरह से Bihar police special auxiliary police के रूप में सेना के रिटायर्ड जवानों से सेवा ले रही है, ठीक उसी तरह अब Bihar में डायल 112 के लिए भी सेना के रिटायर्ड 1255 ड्राइवर से सेवा ली जाएगी, जिसके तहत अब उन्हें हर महीने ही पच्चीस हजार रुपए वेतन और साल में एक बार वर्दी भत्ता के रूप में चार हजार रुपए दिया जाएगा, जिस पर ही सालाना करीब अड़तीस दशमलव एक पांच करोड़ रुपए खर्च होगा। आपको बता दें, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस बाबत दिशा निर्देश भी जारी किया गया था, जिसमें ही अन्य राज्यों की तर्ज पर Bihar में भी अप्रैल महीने से डायल 112 शुरू होने जा रहा है, जिसके बाद अब डायल 100, डायल 102, डायल 103 को एक ही नंबर 112 के तहत ही एक प्लेटफॉर्म पर लाया जा रहा है। यानी कि अब किसी भी आपातकालीन समस्या के लिए आपको एक ही नंबर डायल करना होगा। अब प्राइवेट एजेंसी जांचेगी ट्रेनों में खाने की क्वालिटी। ट्रेन में यात्रियों को सफर के दौरान कैसा खाना दिया जा रहा है, कैसा नहीं, इसकी जांच अब प्राइवेट एजेंसीज करने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार खाने की गुणवत्ता की जांच का जिम्मा प्राइवेट एजेंसी को दिया गया है। इतना ही नहीं, ये एजेंसियां खानपान में इस्तेमाल होने वाले कच्चे माल और बने भोजन की जांच भी करेगी। इससे बेस किचन में बनाए जाने वाला खाना यात्रियों के लिए गुणवत्तापूर्ण होने वाला है। वहीं ये सभी एजेंसी ट्रेन के बेस किचन से यात्रियों को मिलने वाले खानपान की गुणवत्ता का फीडबैक यात्रियों से भी लेने वाली है, जिसके लिए थर्ड पार्टी एजेंसी यात्रियों का सर्वे कराएगी। यात्रियों को बेहतर खाना मिले, इसके लिए बेस किचन में फूड सेफ्टी सुपरवाइजर रखे जाएंगे। उम्मीद है कि ट्रेनों में यह व्यवस्था जून महीने से लागू हो जाएगी।
इस दिन से आयोजित होगी जेईई एडवांस परीक्षा। Corona के मामलों में गिरावट आने के साथ ही अब बची हुई परीक्षाओं का आयोजन करवाया जा रहा है। इसी कड़ी में अब जेईई मेंस परीक्षा के आयोजन को लेकर तैयारियां तेज हो गई है, जिसके तहत ही बीते दिन आईआईटी में प्रवेश के लिए आयोजित जेईई एडवांस 2022 की तारीख को जारी कर दिया गया, जिसके तहत ही आगामी 3 जुलाई को इस परीक्षा का आयोजन होने वाला है। वहीं जेईई एडवांस का रजिस्ट्रेशन 8 से 14 जून शाम 5 बजे तक होगा। फीस जमा करने की अंतिम तारीख 15 जून है। वहीं दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए स्क्राइब के चयन का समय 2 जुलाई तक होगा, जिसके बाद एडमिट कार्ड 27 जून को सुबह 10 बजे तक जारी कर दी जाएगी। एडमिट कार्ड 3 जुलाई तक डाउनलोड भी किया जा सकेगा। Bihar के कई जिलों में जारी हुआ येलो अलर्ट। Bihar के कई जिलों में बारिश का मंजर देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार आज भी कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो Bihar में बंगाल की खाड़ी से आ रही नम हवा के प्रभाव से प्रदेश के मौसम ने करवट ली है। राजधानी समेत दक्षिण Bihar के कई जिलों में आज दोपहर बाद बादल छाए रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। साथ ही कई जगहों पर हल्की बूंदाबांदी भी हो सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र Patna से प्राप्त जानकारी को देखें तो प्रदेश में अगले 24 घंटे तक इसी प्रकार की स्थिति बनी रहेगी। मौसम विभाग का ये भी मानना है कि आज भी रात में मध्यम स्तर के बादल छाए रहने के साथ प्रदेश के दक्षिण पूर्व, दक्षिण मध्य, उत्तर पूर्व, उत्तर मध्य भाग के कुछ स्थानों पर हल्की बारिश और मेघ गर्जन का पूर्वानुमान है। वित्त मंत्री के आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश किए जाने के साथ ही सोमवार तक स्थगित हुआ सदन। बीते दिन से Bihar विधानसभा में बजट सत्र की शुरुआत हो गई है, जिसके तहत ही सत्र के पहले दिन वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश किया। सत्र की शुरुआत पहले ही विजय सिन्हा के सदन को संबोधित करने और बाद में राज्यपाल फागू चौहान के अभिभाषण से हुई। उसके बाद ही वित्त मंत्री ने अपनी तरफ से आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट को पेश किया। वहीं शोक प्रस्ताव के बाद सदन की कार्रवाई सोमवार तक के लिए स्थगित कर दी गई है। इस दौरान ही Bihar नगरपालिका अधिनियम 2007 का संशोधन प्रस्ताव तारकिशोर प्रसाद ने सदन में रखा। साथ ही विधान परिषद के 200वें सत्र पर सदन के सदस्यों ने आश्वासन दिया है कि इस पूरे सत्र में वो बेल वो वेल में आकर हंगामा नहीं करेंगे। नौकरी के लिए फिर से सड़कों पर उतरे STET अभ्यर्थी। STET 2019 की मेरिट लिस्ट में आए अभ्यर्थी बीते कई दिनों से राजधानी Patna की सड़कों पर अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी के साथ बीते दिन एक बार फिर से इन सभी अभ्यर्थियों का गुस्सा सातवें आसमान पर देखने को मिला, जिसके तहत ही ये सभी अभ्यर्थी गर्दनीबाग धरना स्थल से गेट तोड़कर विधानसभा की तरफ निकले। अभ्यर्थियों को आर ब्लॉक के पास पहुंचते ही पुलिस कर्मियों ने उन्हें वहां पर रोक दिया, जिसके बाद ही पुलिस ने सभी को समझा बुझाकर वापस भेज दिया। लेकिन कुछ लोग फिर भी धरने पर बैठ गए। उन्हें भी एएसपी काम्या मिश्रा ने समझाकर वापस भेजा। अभ्यर्थियों की मांग है कि उन्हें जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र दिया जाए।
कितना स्वच्छ है Patna शहर, बताएंगे एक मार्च से पटनावासी। स्वच्छता सर्वे 2022 के तहत Patna नगर निगम क्षेत्र में एक मार्च से ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से फीडबैक लिया जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार एक महीने देर से सिटीजन फीडबैक शुरू होने जा रहा है। वहीं एक मार्च को केंद्रीय टीम के आने की सूचना के बाद नगर निगम ने तैयारियां भी तेज कर दी है। हालांकि इसकी प्रक्रिया एक फरवरी से ही शुरू होने वाली थी, लेकिन केंद्र सरकार ने तारीख बढ़ा दी है। ऐसे में अब Patna नगर निगम को भी लगभग एक महीने का अतिरिक्त समय मिला है। नगर निगम ने अभी तक स्वच्छता को लेकर कितनी योजनाओं पर काम किया है, इसका डेटा केंद्र की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। इस बार शहर के बुजुर्गों से भी फीडबैक लेने का काम हो रहा है। इसको लेकर ही उम्र के हिसाब से कई समूह भी बना दिए गए हैं। Valmiki Tiger Reserve से Kaimur भेजे जाएंगे बाघ। Valmiki Tiger Reserve में लगातार बाघों की संख्या में इजाफा हो रहा है। इसकी वजह से VTR का क्षेत्र यहां के बाघों के लिए कम भी पड़ने लगा है, क्योंकि VTR में 50 से कम ही बाघों के रखने की क्षमता है। बाघों की संख्या जैसे ही 50 के पार होगी, बाघों का आपसी संघर्ष और ज्यादा बढ़ सकता है। इसकी जानकारी खुद मुख्य वन संरक्षक हेमकांत रॉय ने दी है। इस बाबत उन्होंने बताया है कि Valmiki Tiger Reserve का जितना केटरिंग कैपेसिटी था, उतनी बाघों की संख्या पहुंच चुकी है। इसके लिए केंद्र और राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजने की तैयारी की जा रही है। संख्या अधिक बढ़ने पर बाघों को Kaimur भेजा जा सकता है। भारत में इस्पात उत्पादन में होगा बढ़ावा। Bihar जदयू की तरफ से इकलौते मंत्री केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह ने बीते दिन आने वाले दिनों में भारत में इस्पात के उत्पादन में बढ़ावा होने की बात कही है। इसको लेकर भारत सरकार द्वारा ओडिशा में आयोजित खनिज समृद्ध राज्यों के खान और उद्योग मंत्रियों के साथ सम्मेलन का उद्घाटन भी किया। इस दौरान मंत्री आरसीपी सिंह ने ओडिशा में इस्पात मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से आयोजित दो दिवसीय खनिज समृद्ध राज्य के खान और उद्योग मंत्रियों के साथ सम्मेलन का दीप प्रज्वलित कर उद्घाटन किया। साथ ही उन्होंने कहा कि भारत में 300 मिलियन टन इस्पात उत्पादन क्षमता के लक्ष्य को सरकार साकार करने के लिए राज्यों और इस्पात मंत्रालय को साथ मिलकर काम करना होगा। लालू यादव के लिए रथ यात्रा निकालेंगे तेज प्रताप यादव। राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव चारा घोटाला मामले में लगातार फंसते जा रहे हैं, लेकिन उनके बेटे अब उन्हें बचाने की मुहिम शुरू करने वाले हैं। यही कारण है कि जब से लालू यादव को सजा सुनाई गई है, तब से ही तेज प्रताप यादव भाजपा को इसके लिए जिम्मेदार मान रहे हैं। यही कारण है कि तेज प्रताप यादव ने ऐलान किया है कि वो अपने पिता को जेल से बाहर लाने के लिए न्याय यात्रा निकालेंगे। इसको लेकर तेज प्रताप यादव ने पत्रकार वार्ता में कहा कि सरकार अपनी गलत नीतियों का विरोध करने वालों को मुकदमों में फंसा रही है। Bihar भाजपा अध्यक्ष ने अपने ही एमएलए को दी दो टूक नसीहत। बीते दिन Bihar भाजपा के अध्यक्ष और सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल ने अपने ही एमएलए को दो टूक नसीहत दे दी। दरअसल हुआ कुछ यूं कि हाल ही में भाजपा के विधायक हरिभूषण ठाकुर ने अपना बयान जारी किया था और कहा था कि मुसलमानों से वोटिंग का अधिकार छीन लेना चाहिए, जिसके बाद से ही उनके इस बयान पर बवाल मच गया। मामले की गहनता को देखते हुए Bihar भाजपा अध्यक्ष संजय जायसवाल ने कहा कि जन भावनाओं को आहत करने की छूट नहीं दी जा सकती है। कुछ लोग संविधान प्रदत्त इस अधिकार का दुरुपयोग करने को ही अपनी श्रेष्ठता समझने लगे हैं। बोलने की आजादी की आड़ में बेलगाम बयान देना फैशन सा हो गया है। दुर्भाग्य से विपक्षी दलों द्वारा शुरू किए गए इस ट्रेंड के शिकार कुछ पक्ष वाले भी हो गए हैं। नई शिक्षा नीति के तहत सीबीएसई की नौवीं और दसवीं में दो अन्य विषयों की भी शुरू होगी पढ़ाई। सीबीएसई से नौवीं और दसवीं करने वाले छात्रों के लिए अहम सूचना। आने वाले समय में यानी कि अगले ही सेशन में नई शिक्षा नीति के तहत दो विषयों को शुरू करने की योजना बनाई जा रही है। सीबीएसई की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार 2022-23 सेशन में नौवीं और दसवीं के लिए कम्युनिकेटिव इंग्लिश और संस्कृत की पढ़ाई शुरू होगी। यानी कि इस सेशन में दोनों ही लेवल पर इन विषयों की पढ़ाई सीबीएसई द्वारा बनाए गए असेसमेंट मॉडल, करिकुलम और सिलेबस के आधार पर कराया जाएगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि इन दोनों विषयों के जरिए विद्यार्थियों के साथ कम्युनिकेशन आधारित गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा ताकि विद्यार्थी उन भाषाओं को ज्यादा से ज्यादा डेप्थ में समझ सके। विद्यार्थियों को कम्युनिकेटिव लैंग्वेज और लिटरेचर ऑफ संस्कृत एंड अंग्रेजी में एक चुनना होगा। IPL के पंद्रहवें सीजन में हुआ बड़ा फेरबदल। आगामी IPL सीजन के लिए बड़ा फेरबदल हुआ है क्योंकि पहली बार IPL के इतिहास में 10 टीमें खेलती हुई दिखाई देंगी। इससे पहले हर बार IPL में 8 टीम ही शिरकत करती थी, लेकिन इस बार गुजरात और लखनऊ की टीम भी इसमें शामिल हो गई है। टीमों को अब दो ग्रुप में बांटने का काम किया गया है, जिसके हिसाब से एक ग्रुप में पड़ने वाले टीम आपस में दो मुकाबले खेलेंगी और दूसरे ग्रुप की टीम सिर्फ एक मुकाबला खेलेगी। ग्रुप ए में Mumbai Indians, Delhi Capital, Kolkata Knight Riders, Lucknow Super Giants और राजस्थान रॉयल्स है। ये टीमें आपस में दो मुकाबले खेलेंगी और ग्रुप बी के साथ एक मुकाबला खेलेंगी। ग्रुप बी में Chennai Super King, Royal Challengers Bengaluru, Gujarat Titans, Sunriser Hyderabad और पंजाब किंग्स है। ये टीमें आपस में दो मुकाबले खेलेंगी और ग्रुप ए के साथ एक मुकाबला खेलेंगी। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। चंद्रगुप्त प्रथम को 320 में पाटलिपुत्र का शासक बनाया गया। पश्चिम बंगाल के बहरामपुर में अंग्रेजों के खिलाफ अठारह में पहला सैन्य विद्रोह हुआ। वर्धा के निकट अरवी में स्थित विक्रम अर्थ सैटेलाइट स्टेशन उन्नीस सौ बहत्तर में भारत के चौथे राष्ट्रपति वीवी गिरी ने देश को समर्पित किया। गुजरात के अहमदाबाद में 1975 में देश का पहला पतंग संग्रहालय शंकर केंद्र स्थापित किया गया। एक भारतीय प्रशासनिक अधिकारी और राजनीतिज्ञ बेनेगेल नरसिंह राव का अठारह सौ सतासी में जन्म हुआ। भारत के दसवें मुख्य न्यायाधीश कैलाशनाथ वांचू का 1903 में जन्म हुआ। आज ही के दिन सन 1966 में स्वतंत्रता सेनानी विनायक दामोदर सावरकर का निधन हुआ था। यूजर के लिए बेहद सेफ प्लेटफॉर्म बना इंस्टाग्राम। इंटरनेट को एक सेफ जगह बनाने के लिए कंपनियां लगातार कोशिश कर रही हैं। मेटा के इंस्टाग्राम भी इसको लेकर काफी गंभीर है। बीते कुछ दिनों से इंस्टाग्राम में कई नए फीचर्स की एंट्री भी हुई है, जो इसे यूजर के लिए एक बेहद ही सेफ प्लेटफॉर्म बनाती है। इंस्टाग्राम को एक सेफ प्लेटफॉर्म बनाए रखने के लिए कंपनी काफी गंभीर है। इसके लिए कंपनी ने अपनी अलग सोशल पॉलिसी बनाई है। इनमें फेसबुक और इंस्टाग्राम के डूज और डोंट्स के बारे में बताया गया है। इस प्लेटफॉर्म पर इमेज डिटेक्शन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया जाता है। इसके जरिए उन कॉन्टैक्ट को खोजा जा सकता है जिन पर फेसबुक के third party fact checking program ने बैन लगा रखा है।
जांच के नाम पर ट्रैफिक पुलिस करते हैं मनमानी। आप दो चक्का या फिर चार चक्का चलाते हैं तो आपको कभी न कभी ट्रैफिक पुलिस से पाला जरूर पड़ा होगा। स्थानीय थाना गाड़ी जांच के नाम पर लोगों से जुर्माने का डर दिखाकर मोल भाव कर मोटी रकम कमाते हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि इन पुलिसकर्मियों को ओवरलोडिंग इंश्योरेंस और परमिट जांच करने का अधिकार ही नहीं है। इसके बावजूद इंश्योरेंस जांच के नाम पर बाइक, कार, बड़ी गाड़ियों को पकड़ते हैं और जुर्माना भरने को कहते हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि इनके पास इन धाराओं के लिए परिवहन विभाग के अधिकार तक नहीं है। अगर हम परिवहन विभाग के नियम को देखें तो कई ऐसे कागजात हैं जिसकी जांच ट्रैफिक पुलिस और स्थानीय थाना को नहीं करनी है। ऐसे में परिवहन विभाग ने सभी जिलों को धाराओं की कॉपी भेजी है, जिसमें उन उन्हें धाराओं के साथ उसमें शक्ति के बारे में अच्छे से विस्तार से बताया गया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है कलम मियां, पूनम कुमारी, गौतम कुमार, अशोक कुमार पासवान, बबीता यादव, शाहीन अहमद, विजय घायल, कुश कुमार यादव, रामबाबू कुमार, रोहित कुमार सिंह, पुष्पलता ठाकुर, प्रिया यादव, जितेंद्र कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। सवाल की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप क्रिकेट प्रेमी हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल चक दे क्रिकेट को सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। अब चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारत बनाम श्रीलंका के बीच आज खेले जाने वाले दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में क्या भारतीय टीम जीत के साथ सीरीज अपने नाम कर पाएगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।